अब बुर्นगाइब आज है आठ मार्च और आपको दो पता ही हो आठ मार्च को क्या होता है तो गाईज आज है नहीं सिबरात्री और मेरे सुह में बहुत ही मस्त आयोजन होता है इसका बागवान से साधी होती है footage और बारात निगलते हैं तो गाइज आज आपको दिखाने वाले हैं हमारे सहर सुचान गंज का समाह सिप्रा को तो गाइज नहां दो के हम निकल लिए गंगा घाट की तरफ और वहीं पे सिब मंदिर भी है तो चलो आपको सीधा गंगा घाट में मिलते हैं तीन चार मिनिट अपनी बाइक दोड़ाने के बाद हम पहुंचके गंगा घाट पर और गंगा घाट पहुंचने के बाद हमें ये देखने को मिला काफी चैल पहलती बहुत सारफ भीड थे काफी वात्वेजन गंगा सनाद कर रहे थे तो हम आ चुके हैं सुल्टानगन गाइस महादेब की नगरी जैसे कि आप हो पतना है आज है महा सिवरात्री तो गाइस ये देख लो चलते हैं भाई सब महादेब जी के घर पे तो गाइस ये ब्रीज सीधा मंदिर से कनेक्टेड है तो आई एस की उपर चलते हुए हम पहुंसते हैं मंदिर की ओर हर हर महादेर हर हर महादेर तो गाइस ये मेरे बहुत ही पुराने मित्र हैं साथ आठ साल से हम लोग जानते हैं दूसरे को तो काफी दिनों बाद ये मिले हैं हमसे तो भाई आज के ब्लॉग में आपको ये भी दिखेंगा तो वो जो गाइस ब्रीज देख रहे हैं आप दूर में कुछ दिन पहले आप न्यूस सुने हो गए यही वाला ब्रीज जो है गिरा था पानी में भाई आगलपूर बिहार सुल्तार गाज जो की पेमस हुआ था सत्तरा सो करोड पानी में डूबा आईए वही ब्रीज है गाइस वर्ड फेमस पूछा किसी ने पूछा किसी ने तो पाइनली आ चुके हैं ब्रीज प्रॉस करके एंट्रेंज के पास मंदिर के ऊपर तो नहीं लग पा रहे है कि जा पाएंगे काफी मेड़ है यहाँ पे प्रॉपर साधी होता है ना बगवान जंकर का और साम में बारात निखलता है यह रहा गाइस वो वर्ल्ड फेमस संजा काफी प्राचीन मंदिरे क्या लड़का है वेरी हैंसम बॉइ परो का फाइदा है तुम घुस्द परी तुम जने जहाँ तुम्हूटा जाह उक्वर्ड नहीं लगता है उटना खैच मिन आता है यह वह यह देगो जिए स्रीडा सानातनी फ्लैग oh my god तो तो आग ती खाओगा दूगा देगा आप कहा ते ज्यानी बाबा अरे सर ज्यान है बडिया ज्यान है अब अतियक जो महोदे अरे मैंजा वह का सीरे यह बड़ाई अब ही तो थोड़ा बहुत मैन में टेचेस मिल गया है बट काफी फॉरेनर्स इसको देखने के लिए आते हैं भाई बोट बोट बुक करके अच्छा गासा तो यह सब जो आप देख रहे हो भगवान की मूरतिया भाई यह सब आप एक तरह से मान लो सतियुक के जवाने का आई है कारवन डेटिंग करोगे तो काफी हजारो साल डेट बैक कर जाए गए देख लो भाई उपर जड़वड निकल गया है पूरा मदलब एक चटान पर यह मंदिर बना हुआ है और यह महादेव की मंदिर है तो सक्षम भाई हमें इस जगह का पहल्यू समझाते हुए तो गाइज अभी टेमपरेचर लगवक तीज दिग्री तो हो ही रहा होगा बट गाइज इतना प्यारा हवा चल रहा है यहां का एटमोस्वेर इतना प्यारा है ऐसा फील नहीं हो रहा है गरमी कुछ फीली नहीं हो रहा है तो गाइज हम लोग उल्टे साइट से मंदिर के अंदर घुज तो गया है बट लगने राय की आप तो दिखा पाएंगे काफे बेड़ा है तो गाइज हम लोग मंदिर से निकल चुके हैं और चलिए आपको हमारे सुल्तानगर्ज के गंगा किनारे की खुपसूरती दिखाते हैं आप देखरो ये है हमारे सेटी का मंदिर की है और अब इधर देखो भाई इसके लेफ साइड पे आपको देख रहा है कुछ तो वाइट वाइट साइज कहा जाता है ये माता पारवती का मंदिर हो अगरता था यहां पे मजिद बना लिया गया है और देख लो ये प्रित आपको पता ही है या पारवर बुटी जा रहा है तो गाइस हम निकल लिए घर की तरफ क्यूंकि बारात निकलने में अभी थोड़ी देर थी तो हमने सोचा हम जब बारात निकलेगी तब ही आ जाएंगे तो भाइया जिन्हे अपने ताजे ताजे गन्ये में डाल के जूस बना के हमें दिया और हमने दो दो प्लास पी लिया और उसके बाद अपने बाइक पर बैटकर हम निकल लिए घर की और तो गाइस घरा के मैं अपने कामों में इतना बीजी हो गया था कि मुझे ध्यानी नहीं रहा कि आपको दिखाना भी है अगवान सिब जी की बारात मैंने अपनी गाड़ी उठाई और निकल गया मंदिर की और बाहर निकल के पता चला कि भाई अब तो लगवाग कतमी हो चुका है सारे लोग वापस लौट रहे थे तो भाई थोड़ा डिसपॉइंट हो गया बट जैसे ही मैं में रोड पे पहुँचा तभी मुझे दिखा गाई झाल झाल पागवान सिप जी की किरपा से हमें बारात की थोड़ी बहुत जलकिया देखने को मिल गई फिर उसके बाराद भाना ते रेको घर नहीं लगता हमने भी हमें जॉइन कर लिया मंदिर पहुँचकर हमने देखा मंदिर वागई में बहुत प्यारा लग रहा था पोटो सूट होते हुए यहां पर ओमाइगाड राइडर वोई अच्छा ले लो या तु नहीं अच्छा ले रहे भाई यही था कुछ बगवान सिव का सुल्तामियन में सिवरात्री का उच्छ सब तो अब हम लोग विदा ले रहे हैं बाई यहां से और चलते हैं अपने अपने घर की ओड बाई मिलते हैं फिर कभी किसी और दिन किसी और सफर बे तब तक के लिए बाई गाईज